तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुती इजी आंड डिलिशिस मेल्ट इन माउथ क्विक चॉक्रेट मूस की रेस्पी तो चलिए इसकी रेस्पी देखते हैं तो सबसे पहले कढ़ाई या फिर पान में हम लोग ले लेंगे दो कप दूद इस स्टेज पर आप अपने गास को ओफी रखेगा वो बहुती जरूरी होता है यह जो दूद हम लोग यूज कर रहे हैं वो उबला हुआ भी हो सकता है या फिर कच्चा भी हो सकता है फुल क्रीम हो सकता है या नॉर्मल हो सकता है उससे कोई फरक नी पड़ेगा फिर हम इसमें डाल देंगी एक छोटी चमबच चावल का आटा यह जरूर डालिएगा अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो फिर आप कॉन फ्लोर भी डाल सकते हैं अगर वो भी नहीं ह करूंगी चावल का आटे कॉर्ण फ्लार कोई क्योंकि आज मैं वेजिटेरियन चॉक्प्लेट मूर्स केक विन आ रही हूं इसलए यहां पर मैं अगर अगर पाउडर यूज कर रही हूं अगर आपके पास जेलेटेन और आप नॉन वेजिटेरियन है तब जेलेटन भी और मीडियम फ्लेम पर कंटिनियूसली मिक्स करूंगी एक से दो बिने तक ऐसी मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे 120 से 150 ग्राम डार्क चॉकलेट कंपाउंड आप डार्क चॉकलेट ही यूज करीगा ज़ादा बेटर रहता है लेकिन अगर आपके पास डार्क चॉकले इसको आड़ करने के बाद हम इसे कंटिनियूसली मिक्स करते हुए डिजॉल्फ कर लेंगे मिक्शर करेंगे आप पूरे टाइम इसे मिक्स करें क्योंकि यह बेस पर असानी से चिपक जाता है तो आप देख सकते हैं यह सानी से मेल्ट हो गया है और बॉयल होना भी शुरू भी हो गया है आप देख सकते हैं इसका मिक्शर कितना थिक है तो यहाँ पर मैं फ्लेम को कर दूंगी ओफ और इसे लगपर पांच फ्रिट के रेस्ट पर रख दूंगी उसके बाद इसे कोई भी ग्लास या फिर केक टिर में ट्रांसफर कर लेंगे आप चाहें तो कोई भी गोल टिन भी यूज़ कर सकते हैं बस आपको इसे ट्रांसफर करना है ग्रीस करने की कोई भी जरुवत नहीं है ट्रांसफर करने के बाद हम इसे फ्रिज में रख देंगे पूरे एक घंटे के लिए एक घंटे के बाद यह इद्दम अच्छे से सेट हो गया है एंड येस आ के की तरह चाकू को अंदर नहीं ले जाएंगे उपर ही स्क्रेप करेंगे अगर आप अंदर ले जाएंगे तो फिर ये टूट सकता है फिर हम इसे फिलिप कर लेंगे और करेंगे डी मोल और आप देख सकते इंदम बटर जैसे स्मूध और कितना शाइनी मुसकेक बनके त् तो अब हम इसे कट कर लेंगे थोड़ी से स्लाइसे के संग ये इतना सॉफ्ट है आप देख सकते है इतना जैली की तरह है आपको चाकू गरम करने के कोई भी जरूवत ने है इसे कट करने के लिए सिंपली एक नॉर्मल चाकू से भी कट कर सकते है कि इतना सॉफ्ट और संदाई तो मेरे वीडियो को लाइक करेगा चानल को सब्सक्राइब करेगा और मिलते हैं आप से नेक्स वीडियो में तब तक लिए हापी कुकिंग